योगी आदितरात के ग्रह शेत्र गोरखपूर में सियासी पारा चड़ा हुआ है यहां से बीजेपी और सपा में काटे की टकर देखने को मिलने वाली है यहां की जनता का मूड क्या है नेटवर्क टैन के स्टेट है रागवेंद्र प्रताप सिंग ने यहां का हाल जाना है आ समय में मझाण समय में मुझूद हूं और आईए जनता का मूड क्या है और यहां क्या मूवम्ड क्या है क्या कहते हैं कि ज epsilon bait कों जीत रहा है कों किस पर बारी है समझते हैं जनता से अगर गोराफूर के अस्थानी मुद्दों के बात करें लोग सबाइए चुनाओ का सातवा चलाण एक तारिक को यहाँ चुनाओ होना है और किस के आप पढ़ रहा है भारी है क्या आस्थानी मुद्द्द्द बाकी ही ने रहा कर दिया है सारी समर्ष्याओं का हल यह जोगी मोदी की गवर्मेंट ने कर दिया है हम लोग आरसस के ओटीशी टेंड है मैं मंदल धेच रहा हूं दोदो वाड का धेच रहा हूं लेकिन भाजपा ने जो किया है वह यह जितने एक इंडी गडवंधन वाले हैं यह सब चोर हैं यह जो तो का रहे हैं कि इंडिया गडवंधन की सरकार बनेगी और भाजपा इस वार हारेगी अब उतो ख्याली पुलाव सभी पकाते हैं वो अपने सभी देखते हैं सत्य है कि भाजपा 422 से ऊपर जा रही है इस सारे समीकन इन समों के फेला कोई कमटीशन में है यह नहीं है चार तारी के बाद जानते हैं क्या लगाएंगे सब चुना आयोग चोर है और यह इवियम जो है वो बेकार है इवियम से दबाया जा रहा है जो भी बटन दबायेगा और कमल का आएगा इन चोरों को सुप्रीम कोड का वो जजमेंट देखना चाहिए चुना आयोग के उ जिसने इन जाती समीकर्ण को धौस्त किया है राश्त के गवरों को बढ़ाया है आजा बिश्व के किसी देश में चले जाई है और वहां आपका जब यह इंडियन हैं यहां कुत्ते कहे जाते थे वहां गर्व के साथ यह भारती हैं सम्मान किया जाता है और सर आप से जानन मुद्दों के बात करूं कि यहां आपका अस्थानी मुद्दा क्या है लोग समाज चुनाओं में किसका पढ़ा भारी है तो आप क्या काना चाहिए इस समय तो कह पाना बड़ा मुश्किल है कि किसका पढ़ा भारी है पहले पिछले चुनाओं में इसी भाजपा को ले करके बड़ी सुनाई देता था कि मोदी जी आएंगे, मोदी जी आएंगे, लेकिन इस बार तो जनता एकदम साइलेंट है, कौन आएगा इसके बिसे में कुछ का पाना संभव नहीं, जहां तक 400 पार, 545 पार, जो भी हो, हम यह नहीं कहेंगे, लेकिन यह पता नहीं कैसे कहा जा र देखेगा, यह इंडी गटमंदन वाले खाली यह पूछेंगे, यह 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 इवियम की दिन है, यह चुनाई योग ने परिमानी किया है, और सुप्रीम कोर्ट तक जाएंगे, यह मेरा वर्ड है, ठीक है, जनता भाजपा के पक्ष में मद्दान करेगी, और मुझे भी पू चाहते हैं कि फिल्म इंडेस्ट्री से दोनों तरफ से, इंडिया गटमंदन के तरफ से, इंडिया गटमंदन के तरफ से, जो बीजेपी प्रत्यासियों भी दोनों फिल्म इंडेस्ट्री से ला करते हैं, आयातित लोग है, हमारे महा का कोई नेता अस्तर का नहीं बचा, द आप क्या काना चाहेंगे सर अगर गोरखपुर के परसपसंद में हम बात करें कि यहां के हुए बदलाओं पर या इस समय का जुलंत मुद्दा यहां पर क्या है देखिए बदलाओं गोरखपुर में जब से मानिये योगी आदितनाजी मुखमंतरी हुए हैं बहुत जादे साफी विकास हुआ है और विकास की परिपाटी अभी आगे बढ़ती चली जा रही है जब से योगी आदितनाजी मुखमंतरी हुए है जहां तक प्रत्यासी की बात है रवी किसंद जी लगभग विजय होने की स्थिति में है और विजय होंगे भी क्योंकि यहां जो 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 सब्सक्राव में विजय होंगे तो अगर आप से पूछा जाए कि क्या यह गोरफूर स्ट्रीट पर जो मद्दान होगा एक तारीक को मोदी होगी के चेहरे पर ही होगा या कुछ अस्थानी मुद्दे भी हैं यहां यहां तक रहा रवी किसंद जी का रवी किसंद पूरे प पिक्चर बनाए चलेगा हिरो बन गया कहीं पूरे पांच सालों ने बाल में यहां काम किया और यहोगी जी कि पूरी विकास और गोरफूर में लागू कराया रात में फ्लाइट शुरू कराई यह रवी किसंद की ही दिन है तो उनके उपर यहारोप नहीं लग सा था को हिर जी जो मुख्मंतरी भी हैं और इस चुनाओं में गोरफूर में देखा जाया तो चुनाओं नहीं होता है यहां पर लोगों की आस्थाएं जुड़ी हुई हैं और बहुत बड़ी संख्या में आस्थाएं जुड़ी हुई हैं यहां तक की जो गोरफूर मंदिर के अगल बगल मुस्लिम कम्यूनिटी है उसकी भी एक तरीके से आस्था जुड़ी होती है क्योंकि एक ऐसा संबंध ह वो एक दिखाव के संबन तो जरूर है कि हिंदू मुसल्मान और यह और वो चुनाओं में बहुत सारी बाते होती है लेकिन अगर गोरकनात का मेला जब लगता है तो 50% से ज्यादे मुसल्मान वहां दुकान लगाते हैं जिनकी रोजी रोटी वहां से चलती है तो जिस व्यक् लड़ा करते थे उनके पहले अवे दिनाजी लड़ा करते थे जायद एक बार मोदी जी की सीट फस सकती है गोरखपूर में रवी किशन की से नहीं फसेगी कि योगी आदितनाज साथ में हैं अधर्वाइज हमारे पास जो कहा गया कि हमारे कैंडिडेट के नाम पर हमको सिर लेट से निता लोग आए हैं तो तो ये ये फिलिंग दे बलैंक के रूप में भी कामाते हैं लेकिन जीतेंगे वो और हम मान के चलेंगे कि जितना योगी जी ने विकास किया है सड़के दे दी बिजली दे दिया हलांकि बिजली तो इस गर्मी में लखनों में भी लोग तर अगर है तो आने वाले दिनों में आएगी मेडिकल कॉलिज पचास साल में आज भी मानेता के संकट से रोज गुजरता है लेकिन है तो इसे फ्लैक्टिस पर रोक लगी आप बताईए आप से अगर पूछें कि अस्थानी मुद्दे गोरफूर के लिए एक तारिक जो और हुए है कौन इहां से जीत की तरफ अगर से अस्थानी मुद्दों सब्सक्राइब हो रहा है हमको नहीं लगता है कोई अस्थानी मुद्दा यहां बचा है यह से डिकल के छेतर में आपका आयम सा गया, और सारे मेडिकल कालेज खुले हैं सडके मर रही हैं सारा दो सार चार सार दस साल और यह सरकार बरतमान सरकार इस पर अच्छा काम कर रही है तो हमको लगता है कि फिर यही सरकार रिपीट करेंगी यही परत्यासे रिपीट करेंगी अच्छे मार्चिन से रिपीट करेंगी। और मुखीता गोरखनाध प्यूट जो यहां पे गोरखपुर में गद्धी है जिसके महनत योगी आदितनाध जी है जो बरत्मान में मुखी मंतरी में है उस मुद्दे को प्रभाईू रूप से बताया कि वह मुद्दा जादे भारी है और गोरखपुर की ही वह उतर पर साल दिखाई दे रहा है वीडियो जर्नलिस्ट दिली के साथ में रागवंद पृताफ सिंग नेटवर्क टेन गोरख बूर्ख